जो आदनी इतनी तीवड़ता और कमिटमेंट के साथ काम कर रहा है, वो ऐसा इसले नहीं कर रहा है कि उसे फल नहीं चाहिए, प्रॉब्लम ये है, कि आपने कृष्ण की बात को राजा के सेवक के शब्दों में सुना है, आप जीवन में चाहे जो भी करना चाहें, आपके लक भगवत कीता में आ भगवान श्री कृष्णा हमें फल की चिंदा छोड़कर कोशिश करते रहने का उपदेश देते हैं, पर मुझे काम करते जाना और नतीजों पर ध्यान ना देना बहुत जादा मुश्किल लगता है, और मैं जानना चाहती हूँ कि हम ये कैसे करें, बिन मैंने किसी भी शास्त्र को ठीक से नहीं पढ़ा है, ये दुर्भागे पूण है, पर मुझे कहना पड़ेगा, मैंने गीता भी नहीं पढ़ी है, पर हम जानते हैं कि क्रिष्ण के जीवन में ऐसा लोग सोचते हैं कि क्रिष्ण यानि मक्खन, लड़कियां और बांसुरी, पर आपको ये समझना चाहिए, ये सारी चीजें तब हुई जब वो 16 साल के थे, तो सोला के बाद उन्होंने एक बहुत ही कमिट्मेंट भरा जीवन जिया, उनका कमिट्मेंट था उस समय की राजनितिक प्रक्रिया और आध्यात्मिक प्रक्रिया को जोड़ना, क्योंकि उन्होंने देखा कि जब तक सत्ता पर बैठे हुए लोगों में, जीवन की एक बड़ी समझ नहीं पैदा होती, और वो अपनी पहचान में सभी को शामिल नहीं करते, ऐसे नहीं कि बस मेरा परिवार, मेरे बच्चे, मेरा पती, मेरी पत्नी और ये सब, जब तक आपकी अपनी पहचान की समझ बड़ी नहीं हो जाती, सिर्व तभी आपको सत्ता की ताकत मिलनी चाहिए नहीं तो, ब्रष्टाचार होने लगेगा, लोग कहते हैं, सत्ता ब्रष्टाचार है, सत्ता ब्रष्टाचार नहीं है, सीमित पहचान भष्टाचार है उनको लगता है वो सही काम कर रहे हैं और वो हर समय भयानक काम कर रहे हैं क्युकि उनकी पहचान इतनी छोटी है तो कृष्णे से बदलने की कोशिश कर रहे थे ये उनके पूरे जीवन का mission था और वो हमेशा फल को पाने के लिए काम करते रहे जो आदमी इतनी तीवरता और कमिटमेंट के साथ काम कर रहा है वो ऐसा इसले नहीं कर रहा कि उसे फल नहीं चाहिए जाहिर है वो फल के लिए काम कर रहे है प्राब्लम ये है कि आपने कृष्ण की बात राजा के सेवक के शब्दों में सुनी हैं और किसी ने आपको नहीं बताया उन्होंने केवल अर्जुन से बात की अर्जुन ने कभी नहीं बताया वो उस घटना के बाद 36 साल और जीवित रहे पर उन्होंने कभी क्रिष्ण की बतायी वी बातों के बारे में एक शब्द नहीं कहा क्या आपने कहीं सुना है वो एक राजा थे पर एक बार भी उन्होंने ये नहीं कहा कि क्रिष्ण ने मुझे युद्ध के मैदान में ये बताया था एक बार भी नहीं तो जो कुछ भी आपने सुना है, वो केवल संजय से सुना है, जो कि राजा के एक सेवक थे, आपको राजा के सेवक के गुण को समझना चाहिए, वो बड़े भरोसे मंद होते हैं, देखिए, अगर आप मान लीजे, आपके पती या पत्नी या बच्चों ने कुछ देखा, औ जैसा होना हर इंसान के लिए स्वभाविक है, उनकी अपनी राएं, विचार, दूसरी चीज़ें अपने आप, उनकी बातों में शामिल हो जाएंगी, पर राजा का सेवक ट्रेंड होता है, कि वो कभी अपनी राएं न जोड़े, वरना उसका सिर्कलम होगा, वो एक-एक श संग नहीं है, जब दो लोगों के बीच बहुत गहरा संबंध होता है, तब बाते अलग तरह की होती है, आगर दो प्रेमी कुछ कर रहे हैं, एक दूसरे से बातें कर रहे हैं, तो शायद किसी को लगे वो लड़ रहे हैं, पर उनका लव अफेर चल रहा है, तो ये क्रिश् आपको जाने या उसको अनभव के स्तर पर समझे या जाने बिना संजे बता रहे हैं, और अब ये समझने के बाद, देखे, मूल रूप से बात बस इतनी सी है, आप जीवन में जो भी करना चाहते हैं, आपके लक्ष होते हैं, आप किस तरह के लक्ष बनाएंगे, अभी कियाता हूँ, क्यूंकि आप जीवन को थोड़ा थोड़ा करके संभालने की कोशिश कर रहे हैं, बिल्कुल कब्स की तरह, अगर आपका एक लक्ष है, तो आपका लक्ष कोई बिल्कुल नई चीज नहीं हो सकता, आप जो पहले से जानते हैं, आपका लक्ष बस उसका एक ब समझेगा कि आपने एक दिशा चुनली है, लेकिन आपको प्रॉसस को लेकर समर्पित होना पड़ेगा, वरना लक्ष केवल एक भ्रहम रह जाएगा, अगर आप, आप भी आप एक काम कीजे, ऐसा कीजे, बस ये वाली सांस मत लीजे, अगली वाली लीजे, मैं देखू तो, मैं नहीं कर सकती, बस यही तो वो कह रहे हैं, वो कह रहे हैं, ये कदम ठीक से उठाए बिना, आप लक्ष के बारे में भ्रहमित होने लगते हैं, ऐसे कैसे चलेगा, योग में हम इसे बहुत सरलता से कहते हैं, हम कहते हैं, अगर आपकी एक आँख लक्ष पर हो, तो रास्त लडाई के बीच में अगर आपने कम्मे हैं, तो आपको लगता है आप बस अपने माक्स वगरा खो देंगी? क्या आप बस अपने ग्रेट्स वगरा खो देंगी? नहीं, आप उसी शाम गार दिये जाएंगे. तो क्रिश्ण उन्हें बता रहे हैं, क्योंकि अर्जन बोल रहे हैं, मैं इन सभी लोगों को मार कर कैसे राजा बन जाओं? वो कहते हैं, आप अभी राजा बने नहीं हैं. आपको पहले इस आदमी को ठीक से तीर मारना होगा. वरना आप राजा नहीं, आचाम आपको गार दिया जाएगा. क्रिश्ण बस उन्हें यही बताने की कोशिश कर रहे हैं. क्या यह गलत है? तो पता है, हर साल नवेंबर के महिने में हमारे यहां एक बिजनेस इवेंट होता है. तो पिछले साल भी 200C हो आए थे, इस नवेंबर में भी यह होगा. और वो आते हैं, देखते हैं कि कैसे ईशा फांडेशन बिना किसी अर्चन के चलता है. तरह तरह की गतिविदियां होती हैं, सारे के सारे वॉलेंटियर्स हैं. अपको पता हैं, वो जिसे काम की ट्रेनिंग नहीं दी गई होती है, वो बेहत डेडिकेटिड हैं, पर उन्हें उस काम की ट्रेनिंग नहीं दी गई हैं. और आप उन्हें नौकरी से नहीं निकाल सकते, क्योंकि वो वॉलेंटियर्स हैं. अगर आपने उन्हें नौकरी दी होती, आप उन्हें निकाल सकते, वो वॉलेंटियर्स हैं, कैसे निकालें, नहीं निकाल सकते। तो उन्होंने ये देखा और बोले, सद्गुरू, हम IIT और IAM से सबसे बढ़िया लोग चुन कर ले के आते हैं। लेकिन आप सिर्फ वॉलेंटियर्स के साथ काम कर रहे हैं, और आपका और्गिनाइजेशन हमारी कंपनियों से बहतर काम कर रहा है, ये कैसे हो रहा है। मैंने का देखे, आप सब लक्ष को लेकर डेडिकेटेड हैं। यहां मैंने लगातार लोगों में ये भाव जगाया है कि आप पूरी तरह प्रॉसेस को लेकर समर्पित हों। अभी आप जो कर रहे हैं, उसे अच्छे से कीजे, उनमें से ज़्यादा तर तो ये भी नहीं जानते कि मैं उन्हें कहां लेकर जा रहा हूं। ठीक है, वो बस किसी प्रॉजेक्ट पर काम कर रहे हैं, उन्हें नहीं पता कि लक्ष क्या है, मेरा लक्ष कुछ और है, अगर मैं उन्हें अभी बता दूँ तो वो हिल जाएंगे, क्योंकि मेरे लक्ष इतने बड़े हैं कि वो हार मान लेंगे। तो अब हमने उन्हें ये बात डाल दी हैं, कि आप बस इस प्रॉसेस में पूरी तरह से भागीदारी लीजे, पहले भागीदारी लेने की खुशी को जानिये सबसे पहले। बिना पूरी भक्ति के भाव को लिए आप जो भी कर रहे हैं, आप अपने जीवन में कुछ भी महतुपूर्ण नहीं कर पाएंगे। चाहे आर्ट हो, म्यूजिक हो, आध्यात्म हो, राजनीती हो, बिजनेस हो, कुछ भी ले लीजे। बिना उस प्रॉसेस के प्रती समर्पित हुए, आप जो भी काम कर रहे हैं, आपको लगता है आप कुछ भी महतुपूर्ण कर सकते हैं। कृष्ण बस यही तो कह रहे हैं।